आप सभी श्रोता बंधुओं को मेरा प्यार भरा नमस्कार। कैसे पाएँ गोरी त्वचा, ये है आज का हमारा टॉपिक। अगर आप अपना रंग साफ करना चाहते हैं तो यहाँ ऐसे प्राकृतिक उपचार हम बता रहे हैं जिनके द्वारा आप अपनी स्किन को कुछ शेड तक गोरा बना सकते हैं। कई कमर्शियल क्रीम उपयोग करने में बेअसर और हानिकारक होती हैं, इसीलिए प्राकृतिक चिकित्सा की ओर रुख अपनाना एक बेहतरीन विकल्प है। नींबू के रस जैसी एक सामान्य घरेलू सामग्री भी विशेष रूप से स्किन टोन को हल्का करने का काम करती है। धूप से दूर रहने से और प्राकृतिक फेशियल मास्क के प्रयोग के द्वारा आपकी स्किन काली होने से बचेगी। केवल घरेलू नुस्खों के द्वारा गोरी त्वचा पाने के बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारा ये एपिसोड सुनें। सबसे पहले खुद को धूप से सुरक्षित रखें। अधिकांश सूर्य की अल्ट्रावायलेट यानी कि यूवी किरणों के कारण स्किन का रंग काला और दागयुक्त या बदरंग होता है। अगर आप गोरी त्वचा पाने के लिए बहुत कोशिश कर रहे हैं तो घर के अंदर रहें, जिससे आपकी स्किन यथासंभव हल्के रंग की बनी रहे। अगर यह संभव ना हो तो अपनी स्किन पर कम से कम 30 एसपीएफ वाले सन ब्लॉक का प्रयोग करके उसे सुरक्षित रखें। अधिकतर डर्मेटोलॉजिस्ट का मानना है कि 15 एसपीएफ वाले सनस्क्रीन ज़्यादा कारगर साबित नहीं होते हैं। खतरनाक यूवीए और खतरनाक यूवीबी किरणें आपकी स्किन तक पहुंच ही जाती हैं, इसीलिए 98% या उससे भी अधिक सूर्य की किरणों को रोकने के लिए आपको अधिक एसपीएफ युक्त सनस्क्रीन का उपयोग करना चाहिए। बाहर जाने पर अपने चेहरे की सुरक्षा के लिए एक हैट पहनें, विशेष रूप से गर्मियों में। आजकल बाज़ार में कई फैशनेबल हैट्स मिलते हैं। आप भी अपनी स्किन को सुरक्षा देने के लिए एक ट्रेंडी हैट का इस्तेमाल कर सकते हैं। सप्ताह में एक दो बार अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करें। हाथों से किए जाने वाले एक्सफोलिएशन स्किन का रंग हल्का करने में मदद करते हैं। साथ ही इस प्रक्रिया से डेड स्किन सेल्स निकल जाती हैं। ध्यान रखें, एक्सफोलिएशन केवल तभी मदद करते हैं जब आपकी स्किन आपके सामान्य स्किन टोन की तुलना में ज़्यादा गहरे रंग की हो, क्योंकि इससे नई स्किन बाहर आती है जो सूर्य से अछूती होती है। आप एक्सफोलिएटिंग कणों से युक्त फेस वॉश का या बॉडी स्क्रब के उपयोग से अपने हाथों से अपनी त्वचा को एक्सफोलिएट कर सकते हैं। अपना स्क्रब बनाने के लिए एक छोटी चम्मच बादाम या ओटमील लेकर इसे अपने नियमित रूप से प्रयोग किए जाने वाले क्लींजर में मिलाकर प्रयोग कीजिए। अपने पूरे शरीर को एक्सफोलिएट करने के लिए एक स्क्रब ब्रश या ड्राई ब्रश का प्रयोग किया जा सकता है। अपने चेहरे के लिए एक नर्म ब्रिसल वाले विशेष ब्रश का प्रयोग करें, जिससे आपकी नर्म स्किन ख़राब न हो। कुछ एक्सफोलिएटिंग मशीन भी आती हैं, जैसे क्लेरिसोनिक, जो थोड़ी गहराई तक जाकर स्किन की ऊपरी लेयर हटा देता है। अपनी उम्मीदों के साथ वास्तविक बने। प्राकृतिक रूप से जो स्किन सांवली है उसका रंग प्राकृतिक विधियों के द्वारा एक या दो शेड तक हल्का करना बहुत मुश्किल है। नियमित रूप से धूप से सुरक्षा, एक्सफोलिएटिंग और प्राकृतिक रूप से रंग हल्का करने वाली विधियों का उपयोग आपकी त्वचा को स्वस्थ रखता है और स्किन टोन को हल्का बनाए रखने में मदद कर सकता है। याद रखें, नियमितता प्रमुख है, इसीलिए अगर आप घरेलू नुस्खों का उपयोग कर रहे हैं तो बेहतर परिणाम के लिए उन्हें सप्ताह में कई बार दोहराएं। इसके अलावा नींबू रस स्किन पर लगाएं। ये आपको एक हम प्रयोग बता रहे हैं जिसके द्वारा आप अपनी स्किन को प्रोटेक्ट ही नहीं करेंगे, बल्कि जैसी स्किन डेड हो गई हो उसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। और ये खास करके होता है हमारी कोहनियाँ जो होती हैं या घुटने होते हैं, आप अक्सर देखते हैं, या उंगलियों के जोड़ों पर काले निशान से हो जाते हैं, काला पड़ जाता है। इसको दूर करने के लिए आपको करना क्या होगा कि एक औषधि बनानी होगी आपको। इसके लिए आपको बहुत कम थोड़ा सा नमक चाहिए होगा, इसके बाद थोड़ा नारियल ऑयल चाहिए होगा और गुलाब जल चाहिए होगा थोड़ा सा। इसके अलावा नींबू का रस चाहिए होगा। नमक ले लीजिए बहुत थोड़ा सा, नारियल ऑयल एक चम्मच, गुलाब जल एक चम्मच और नींबू का रस, बड़ा नींबू हो तो आधा नींबू और छोटा नींबू हो तो एक नींबू का रस उसमें निचोड़ लीजिए। अब पूरे शरीर पर अगर आप इसको, इस लेप को लगाना चाहते हैं तो आप ऑयल ले सकते हैं दो चम्मच और गुलाब जल भी दो चम्मच कर सकते हैं। अब इस सारे को एक में मिक्स कर लीजिए और जो आपकी डेड स्किन हुई पड़ी है, यानी कि आपके घुटनों पर और आपकी कोहनियों पर, यहाँ पर आपको लगा करके इस मिश्रण को और रब करना है। धीरे धीरे रब कीजिए यहाँ पे। फिर इसको सूखने से पहले ही किसी तौलिए की सहायता से गीला करके पोंछ लीजिए। ऐसा अगर आप नियमित रूप से करते हैं तो आपके डेड स्किन खत्म होकर के सॉफ्ट स्किन वहाँ पर बन जाएगी और उसका कलर भी निखर जाएगा और नेचुरल त्वचा के जैसा कलर हो जाएगा वहाँ पर। तो ये था आज का हमारा वॉइस ओवर आप सभी के लिए स्किन को, यानी कि शरीर की स्किन को गोरा करने के लिए। जो ऊपर मैंने विधि बताई उसका प्रयोग आप पूरी बॉडी के लिए कर सकते हैं, वो आपकी पूरी बॉडी को गोरा करेगा, प्रोटेक्शन है वो बेसिकली। और जो ये हमने नमक वाला प्रयोग बताया, इसको आपको फेस पे अप्लाई नहीं करना होगा। ये आपके डेड स्किन को, यानी कि घुटनों और ये जो कोहनियाँ हैं या फिर उंगलियों को जहाँ पे जोड़ हैं, मोड़ बनते हैं, वहाँ के ब्लैकनेस को हटाने के लिए ये औषधि केवल उपयोगी होगी। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।